नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है quick study geo चैनल पर। आज का जो टॉपिक है वो है energy crisis causes and global impact. ये जो टॉपिक है ये है आपका geography optional का जो पेपर वन है उसमें जो human geography है, ठीक है, तो human geography जो सेक्शन है उसके अंदर है आपका economic geography वाला चैप्टर, उसका ये एक टॉपिक है, ठीक है, तो इसको हम डिस्कस करेंगे। The global energy crisis is a result of cascade of issues faced by different countries over the year. The chain of events began with the pandemic along with a fall in wholesale energy prices. As COVID nineteen impacted the world and gas and electricity use reduced sharply across countries in contrast to overproduction from oil and gas company. ठीक है, मतलब ये एक तरह से ये कहा जा रहा है कि जो आपका ये जो ग्लोबल एनर्जी जो क्राइसिस हुआ है, ठीक है, ये एक तरह से कास्केडिंग इफेक्ट के वजह से ये फेस करना पड़, पड़ रहा है अलग-अलग देशों को, ठीक है। अभी ये जो आपका कोविड नाइन्टीन जो पेंडेमिक आया था, इसके वजह से क्या हुआ कि जो आपका गैस इलेक्ट्रिसिटी ये जो प्राइस है इसमें क्या है, एक तरह से रिड्यूस शार्पली हुआ, ठीक है, और एक तरफ आपका जो ओवर प्रोडक्शन है वो भी हो रहा था ऑयल और गैस कंपनीज का, ठीक। The USA, China and the UK, India, Europe and South Korea were the country worst hit worst hit by the energy crunch, ठीक है। मतलब क्या हो गया कि ये जो देश है अचानक से जब ये एनर्जी क्रंच हुआ, ठीक है, तो ये जो आपका जो इलेक्ट्रिसिटी यूज्ड जो हो रहा था ये रिड्यूस शार्पली, ठीक है, बहुत तेजी से कम हुआ, ठीक है, ठीक। तो उससे क्या हुआ कि जो ऑयल और गैस कंपनी थे वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो ओवर प्रोडक्शन कर रहे थे वो भी अपने आप को कम किए, है ना, क्योंकि उतना ज़्यादा अब यूज़ नहीं हो रहा है। तो ये जो तेजी से ये जो गिरावट हुआ ना, तो इसके वजह से कहीं ना कहीं एनर्जी क्रंच सा आया जो कि हिट किया US, China, UK, India, Europe, South Korea को, ठीक है। अब जानते हैं कि क्या कारण है ये जो वर्ल्ड एनर्जी जो क्राइसिस हो रहा है उसके पीछे, ठीक है। In recent times various news of energy crisis has come up in both developed and developing nation, ठीक है। तो पहला जो कारण वो जो बताया जा रहा है कि जो डेवलप्ड मतलब जो कारण बताया जा रहा है जो रिसेंट टाइम में जो Energy Crisis हुआ है कहाँ कहाँ डेवलप्ड और डेवलपिंग नेशन में, उसके पीछे जो कारण है वो क्या क्या है। पहला है आपका coal and power crisis in China, ठीक है, तो भाई कोयले का कमी, ठीक है, वो चाइना में हुआ। सेम वही चीज़ आपका इंडिया में भी हो गया, कोयले का कमी, ठीक है, फ्यूल क्राइसिस हो गया आपका यूके में। तो ये जो सारे रीजन है, ठीक है, ये चीज़ है आपका energy crisis. The reason for this power crunch are being stated by expert, pandemic, greenflation, geopolitics and so on, ठीक है। तो मतलब जो एक्सपर्ट बता रहे हैं कि ये जो पावर क्रंच हुआ है इसके पीछे कारण क्या है कि लोग बोल रहे हैं कि ये जो पेंडेमिक हुआ है उसके वजह से, ग्रीनफ्लेशन हुआ है उसके वजह से, और ये कुछ जियोपॉलिटिक्स के वजह से हुआ है, ठीक है, ये सारा चीज बता रहे हैं। तो इसको समझते हैं ये क्या क्या चीज है, है ना।
Pandemic. The COVID-19 pandemic reduced the global demand for oil and other energy sources, which in turn limited their production as well. However, the unexpected recovery rate from the pandemic by the world has led to rapid, rapid increase in energy demand, causes sudden inflation. ठीक है, मतलब ये कहा गया कि जब सब चीज लॉकडाउन हो गया था, ठीक है, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जब चल रहा था, तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं नहीं, मतलब जो एनर्जी का जो डिमांड था, जैसे ऑयल गैस का जो डिमांड था, वो सब रिड्यूस हो गया था, ठीक है। तब इससे क्या हुआ कि जो उसका जो प्रोडक्शन जो कर रहे थे कंपनी, वो उसको कम कर दिए, उसको लिमिट कर दिए, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि एक तरह से, अच्छा हाँ ना, ठीक है, तो इससे क्या हुआ कि पूरे जगहों में ये जो आपका ऑयल और एनर्जी का जो सोर्स क्या बोलते हैं, डिमांड था, वो बहुत कम हो गया, है ना, है ना। अब इससे क्या हुआ कि जैसे ही जब हम लोग ये पेंडेमिक के टाइम से रिकवर करने लगे, तो अचानक से क्या हुआ कि दुनिया जो है एक तरह से रैपिड इंक्रीज हुआ, ठीक है। आ, क्या चीज़ का, एनर्जी डिमांड का, क्योंकि अचानक से सब चीज़ खुलने लगा, ठीक है, सारे इंडस्ट्रीज खुलने लगे, ठीक है, और जो ऑयल और गैस का जो डिमांड था वो बढ़ने लग गया। तो इसके वजह से क्या हुआ कि एक तरह से बहुत तेजी से सडन इन्फ्लेशन आ गया, ठीक है, बहुत तेजी से महँगाई बढ़ गया, ठीक। The sudden demand based inflation has caused coal and crude oil price to double this year as companies and countries are racing to meet the height meet the hiked demand. The global scenario has been affected neg- negatively by the supply side crunch and higher and high prices, ठीक है। मतलब ये कहा जा रहा है कि ये जो सडन डिमांड हुआ, ठीक है, उसके वजह से क्या होगा कि महँगाई बढ़ गया ऑयल और कोल का, ठीक है। अब इस देखा गया कि इसका जो कोल और क्रूड ऑयल का जो प्राइस था वो डबल हो गया, ठीक है। जिस जैसे ही ये आपका पेंडेमिक हटा, तो जिस साल ये हटा उस साल ये डबल हो गया, ठीक है। और कहीं ना कहीं जो कंपनी है और जो कंट्रीज है वो क्या करने लगे कि एक तरह से वो जो बढ़ा हुआ जो प्राइस था उस प्राइस को मीट करने के लिए लग गए, ठीक है। अब इससे क्या हुआ कि एक तरह से ये जो था ना नेगेटिवली अफेक्ट करने लगा सप्लाई साइड को, ठीक है, क्योंकि जो सप्लाई साइड मतलब जहाँ से आपका ये ऑयल और गैस निकल रहे थे, ठीक है, कोल निकल रहे थे, उस तरफ पे एकदम से ज़्यादा ही डिमांड आने लग गया, ठीक है। मतलब या फिर जो कंपनीज है, जो कंट्रीज है, वो कोयले का उत्पादन या फिर ये जो आ, क्या बोलते हैं ऑयल अगर जो आ, निकाल रहे हैं, एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, उसका भी जो एक्सट्रैक्शन है उसको भी बढ़ा दिए, ठीक है। तो एक तरह से ज़्यादा तेजी से बढ़ाने के वजह से नेगेटिव इम्पैक्ट आ गया, ठीक है। मतलब ज़्यादा मांग बढ़ने के वजह से नेगेटिव इम्पैक्ट आ गया सप्लाई साइड में, क्योंकि उतना सप्लाई को मतलब उतना डिमांड को पूरा नहीं कर पा रहे थे, फुलफिल नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। अब जब फुलफिल नहीं कर पा रहे तो जाहिर सा बात है कि जो ऑयल और कोल का जो दाम है वो बढ़ गया, ठीक है। तो ये एक कारण हो गया पेंडेमिक, ठीक है, मतलब अचानक से तेजी से डिमांड बढ़ने की वजह से फुलफिल ना होने हो पाने से आपका ये Energy Crisis आने लगा, ठीक है। दूसरा है आपका ग्रीनफ्लेशन, ठीक है। अब इसको समझते हैं क्या है ग्रीनफ्लेशन।
The world is trying to move toward more sustainable source of energy, hence driving the demand for still limited uh, still limited energy source uh, energy sources like natural gas has increased, causing massive price rise, causing greenflation, ठीक है। मतलब ये कहा जा रहा है कि जो दुनिया है वो कहीं ना कहीं सस्टेनेबल एनर्जी सोर्स की तरफ आगे बढ़ रहा है, ठीक है। इससे क्या हो गया कि जो डिमांड था, ठीक है, नेचुरल गैस का, वो क्या हो गया, वो इंक्रीज होने लगा, ठीक है, मासिव प्राइस राइज होने लगा, इसकी वजह से क्या हो गया, ग्रीनफ्लेशन हो गया, ठीक है। Also many countries have closed their coal field due to environmental concern, piling piling हाँ piling on to the energy woes, ठीक है। मतलब ये कहा जा रहा था कि uh, कहीं ना कहीं जो uh, कोयले के खदान थे जहाँ से एनर्जी लिया जा रहा था उन सबको बंद कर दिया गया। क्यों? कहीं ना कहीं जो एनवायरमेंटल कंसर्न को लेके, एनवायरमेंटल को फिक्र करते हुए, ठीक है, ठीक। The government have also placed various restriction on traditional energy sources which also add to the greenflation, ठीक है। और सरकार भी कई सारे रेस्ट्रिक्शन भी लगा दिए थे ट्रेडिशनल जो एनर्जी सोर्स थे उस पर, तो उसके वजह से भी आपका ये जो ग्रीनफ्लेशन है वो होने लगा, ठीक। Renewable sources like wind, solar power require massive infrastructure and investment which is delaying the output as well. This makes them unreliable for meeting the net energy demand for the long time. Another downside is that the renewable energy lack of storage solution unlike coal and natural gas, hence it is not ready to be full to be fully depend upon, ठीक है। मतलब ये कहा जा रहा है कि ये जो ग्रीनफ्लेशन आया है, मतलब ग्रीनफ्लेशन मतलब महँगाई एनर्जी को लेके इस वजह से आ गया कि कहीं ना कहीं रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ लोग जा रहे थे, है ना। अब ये जो रिन्यूएबल एनर्जी जो था, जैसे कि विंड, सोलर पावर, ठीक है, इसके लिए बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, ठीक है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा चाहिए, और इन सब चीज़ों को करने में आ, लोगों को देरी हो, मतलब आ, क्या बोलते हैं, इन सब चीज़ को आ, बनाने में, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में ज़्यादा ही समय लग रहा था, ठीक है। तो इस इसके चलते क्या हुआ कि जो नेट एनर्जी डिमांड जो था उसको फुलफिल नहीं किया जा पा रहा था, ठीक है, लंबे समय तक, ठीक है। साथ ही साथ ये जो रिन्यूएबल एनर्जी है इसका आ, क्या बोलते हैं, प्रॉब्लम ये था कि स्टोरेज सॉल्यूशन, ठीक है, वो नहीं था, लैक ऑफ स्टोरेज सॉल्यूशन। जैसे कि आपका कोयला और नेचुरल गैस है उसको आप आसानी से स्टोर करके रख सकते हो, ठीक है, और जब चाहे आप उसको जला लिए, उसका इस्तेमाल करके फिर एनर्जी प्रोड्यूस कर लिए। लेकिन ये जो रिन्यूएबल एनर्जी है वो ऐसा नहीं है, ठीक है, वो आप स्टोर करके रख, रख नहीं सकते। हवा चला तो हाँ चलो विंड मिल घुमा, नहीं चला तो फिर वहाँ पे भी आपका एनर्जी नहीं आएगा, ठीक है। वैसे दिन के समय उजाले में तो आपने तो सोलर एनर्जी से आपने पावर ले लिया, लेकिन रात के समय, ठीक है, तो ये जो पावर कट कट हो रहा है या फिर इसके वजह से जो आ, क्या बोलते हैं प्रॉब्लम आ रहा है, ये सारा है आपका ग्रीनफ्लेशन, ठीक है।
जियोपॉलिटिक्स, ठीक है। अभी तीसरा प्रॉब्लम जो है जिसकी वजह से Energy Crisis आ रहा है वो geopolitics. Geopolitics is also contributing factor in elevated crisis in some region. For, for instance, when European Union nation suffer from an energy crunch, Russia steps in, uh, Russia step in to help, but this time Russia has not increased the supplies, which may be a tactic to put pressure to expedite the North Nord Stream 2 pipeline approval. ठीक है, मतलब ये कहा जा रहा है कि ये जो Energy Crisis के पीछे जो कारण होता है, होता है वो कभी कभार जियोपॉलिटिक्स कारण भी होता है, ठीक है। अब ये जियोपॉलिटिक्स कारण के लिए इन्होंने एग्जाम्पल दिया कि जैसे यूरोपियन नेशन में एनर्जी क्रंच हुआ तो रसिया ने एक तरह से मदद करने के लिए आ, हाथ आगे बढ़ाया और उनको एनर्जी सप्लाई दिया, लेकिन वो ज़्यादा एनर्जी सप्लाई इंक्रीज ज़्यादा नहीं दिया, ठीक है, रसिया ने ज़्यादा नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? तो उन, उस, वो, वो चाहता था कि भाई जो Nord two, Nord Stream two pipeline जो है, जो कि रसिया से यूरोपियन यूनियन तक एक तरह से गैस का लाइन जो दे रहा है, वो अप्रूवल मिल जाए, ठीक है। इसलिए ना रसिया ने, रसिया ने क्या किया कि जो नॉर्मली जो सप्लाई कर रहा है वो नहीं, वो कम करके ताकि जो यूरोपियन नेशन है वो इस नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन को अप्रूव करे, ठीक है, ताकि रसिया का जो गैस है वो कंटिन्यू सप्लाई होता रहे और रसिया को पैसा आता रहे, ठीक है। तो एक तरह से आप देख सकते हैं कि एक देश अपने फायदे के लिए सप्लाई को कम किया, जिसके वजह से यूरोपियन यूनियन में आपका एनर्जी क्रंच हो गया, ठीक है। तो ये एक, ठीक है, तो ये एक आपका जियोपॉलिटिक्स इश्यू हो गया जिसकी वजह से Energy Crisis आता है। और ये जो क्राइसिस है ये यहीं पे नहीं, और भी कई देशों के बीच में इस तरह से किया जाता है, ठीक है। तो वो सारे जो प्रॉब्लम है वो सारे जियोपॉलिटिक्स में आएँगे, है ना। Energy crisis in India, अब इंडिया में Energy Crisis का क्या हाल है? India depend on fossil fuel for almost seventy years, for almost seventy percent of its power requirement, but currently the country coal stock are run, are running abysmally low. The major reason for this energy crisis are, ठीक है, अब ये कह, कहा जा रहा है कि इंडिया में जो है सत्तर परसेंट जो पावर रिक्वायरमेंट है वो फॉसिल फ्यूल से पूरा होता है, ठीक है। लेकिन करंटली अभी ये देखा गया कि जो कोल स्टॉक है वो अभी रनिंग लो, मतलब अभी सप्लाई नहीं है या कोल स्टॉक अभी कम हो गया है, ठीक है। तो उसके पीछे जो मेजर रीजन बताया जा रहा है वो क्या बताया जा रहा है, ठीक है, है ना। तो अब क्या क्या मेजर रीजन है Energy Crisis का इंडिया में, वो चीज बताया जा रहा है। The power consumption in many state, जैसे कि आपका Tamil Nadu, Maharashtra and Karnataka has risen from 14% to 21% after the pandemic, putting strain on the production and supply network. मतलब ये कहा जा रहा है कि ये जो कोयले का स्टॉक जो कमी पड़ रहा है ना, इसके पीछे कारण ये है कि पेंडेमिक के बाद में जैसे तमिलनाडु और महाराष्ट्र जैसे जो राज्य हैं वहाँ पे जो है ना, और कर्नाटक, ठीक है, तो वहाँ पे जो पावर कंजम्पशन पहले जो कहीं ना कहीं चौदह परसेंट तक था वो अब इक्कीस परसेंट हो गया है, ठीक है। तो इसके वजह से क्या हो रहा है कि जो, जो कोल प्रोडक्शन है, कोल सप्लाई है, नेटवर्क है, उस पर दबाव बन रहा है, ठीक है। तो ये एक कारण हो गया। दूसरा है आपका the power crisis in China was hiked the demand and price of fuel globally, ठीक है। मतलब ये कहा जा रहा है, ठीक है, तो अभी क्या था, the power crisis in China has hiked the demand and prices of fuel globally, ठीक है। तो अब ये क्या होगा कि ये जो चाइना है, ये चाइना भी कहीं ना कहीं यहाँ पे भी इसका डिमांड और जो प्राइस है वो भी, मतलब इसका डिमांड भी इसका हाई होने लगा, ठीक है। तो इसके वजह से जो प्राइस ऑफ फ्यूल है वो भी पूरी दुनिया में बढ़ने लग गया, तो ये एक दूसरा कारण है, है ना। तो वैसे इंडिया को भी इसका मतलब बढ़े हुए प्राइस में क्या बोलते हैं फ्यूल खरीदना पड़ गया। तीसरा का तीसरा जो है energy crisis in India, India imports most of its coal from outside and the supply chain bottleneck are still not smoothened post pandemic, ठीक है। मतलब ये कहा जा रहा है कि जो इंडिया है वो कोल जो है बाहर से इंपोर्ट करता है, ठीक है। अब ये जो बाहर से जो कोयला इंपोर्ट किया जा रहा है वो क्या होता है, कभी कभार उसका जो सप्लाई चेन है वो फंस जाता है, अटक जाता है, वो इतना स्मूथ नहीं है कि आसानी से आपको इंपोर्ट हो जाए, तो उसके वजह से भी इंडिया में Energy Crisis आ जाता है, ठीक है। उसके बाद है आपका the widening gap between the low cost of electricity and high price of imported coal. इसमें क्या होता है कि भाई जो आप जो कोयला का जो कीमत है वो बहुत ज़्यादा महँगा है, है ना, और और जो बिजली बना के दिया जा रहा है वो बहुत सस्ता दिया जा रहा है, तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है उसके वजह से कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है, है ना, जो पावर कंपनी है उनमें, ठीक। तो ये एक प्रॉब्लम है। तो वो हमेशा क्या है, जो पावर कंपनी है वो लॉस में चलती रहती है, ठीक। Even after having the fourth largest coal reserves in the world, the local supplies have strained due to a drop in investment in fossil fuel to meet climate targets, ठीक है। मतलब ये कहा जा रहा है कि इंडिया जो है आ, क्या बोलते हैं, फोर्थ लार्जेस्ट आपका कोल रिजर्व है दुनिया में, लेकिन जो लोकल सप्लाईज जो है वो वहाँ पे क्या है, इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो क्लाइमेट टारगेट है ना, क्लाइमेट चेंज, ये सब जो इश्यूज है उनके वजह से जो इन्वेस्टमेंट है वो कम हो रहा है, ठीक है। कोयला खदान में कम खदानें खोले जा रहे हैं, ठीक है। तो उससे क्या रहा है कि वहाँ इन्वेस्टमेंट कम आ रहा है, कोयला कम निकल रहा है और पावर जो कंपनी है उनको कोयला कम मिल रहा है, इसकी वजह से Energy Crisis आ रहे हैं। Power companies did not stockpile stockpile coal due to high cost of stockpiling. The government is taken measure on the war footing scale to tackle the crisis by working with state-run organization to boost the mining and production of coal. According to expert, the winter may help see the see a drop in the energy demand, stabilizing a situation bit. मतलब ये कहा जा रहा है कि जो पावर कंपनीज जो होते हैं, ठीक है, उनके पास में ये जो कोयला को स्टॉक करके रखने का जो खर्चा है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, ठीक है। तो हाई कॉस्ट होने की वजह से लोग स्टॉक पाइलिंग नहीं कर पाते, ठीक है। इसलिए सरकार इन सब चीज़ों को देखते हुए क्या बोलते हैं, कुछ मेजर्स ले रहे हैं, ठीक है, ताकि आ, क्या बोलते हैं स्टॉक पाइलिंग भी हो सके, स्टॉक पाइलिंग हो सके और साथ ही साथ जो माइनिंग एक्टिविटी है उसको भी बूस्ट किया जा रहा है, प्रोडक्शन ऑफ कोल को भी बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ पावर कंपनीज कर रही है। अब इस चीज़ से निपटने के लिए, Energy Crisis से निपटने के लिए क्या किया जा सकता है? The world is in an energy transition stage when there is bound to be an imbalance in demand and supply throughout. Since most of the consumptive and fast growing world economies are heavily dependent on thermal energy, it will be a rather difficult task to switch the, uh, to switch to renewable source of energy quickly. Thus, it is also imperative that we divide our attention towards sustainable alternatives also to achieve better stability in the future and avoid future energy crisis. ठीक है, मतलब ये कहा जा रहा है कि जो वर्ल्ड है, ठीक है, वहाँ पे क्या हो रहा है कि जो एक तरह से कहीं ना कहीं एनर्जी ट्रांजिशन स्टेज चल रहा है, ठीक है। एनर्जी ट्रांजिशन स्टेज क्या चल रहा है कि भाई जो क्या बोलते हैं नॉन रिन्यूएबल से रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स की तरफ जाया जा रहा है, ठीक है। क्योंकि देखा जाए कि जितना भी बड़ा बड़ा इकोनॉमी है वो सारा का सारा कहीं ना कहीं एक तरह से पुराने जो कोयला से फॉसिल फ्यूल को जला के उस उन सब चीज़ों पे थे, ठीक है। तो ये जो ट्रांजिशन स्टेज हो रहा है, ठीक है, जो बदलाव हो रहा है, इसकी वजह से थोड़ा सा क्या है ना, एक तरह से इम्बैलेंस आ गया है डिमांड और सप्लाई में, ठीक है। लेकिन अगर इस चीज़ को थोड़ा दिन थोड़ा देर तक अगर रखेंगे तो हम लोग एक अच्छे से सस्टेनेबल अल्टरनेटिव की तरफ बढ़ जाएंगे और एक तरह से हम लोग अचीव कर लेंगे फ्यूचर में बेटर स्टेबिलिटी, और हम जो फ्यूचर में जो Energy Crisis है उसको भी अवॉइड कर देंगे, ठीक है। तो ये जो एनर्जी ट्रांजिशन स्टेज हो रहा है और सस्टेनेबल अल्टरनेटिव्स की तरफ हम जो जा रहे हैं उसको लेके थोड़ा सा आप सब्र रखिए और एक समय ऐसा आएगा कि Energy Crisis का जो प्रॉब्लम है वो सब सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ इसका एक समाधान है, वे फॉरवर्ड है, ठीक। तो ये हो गया आपका Energy Crisis वाला टॉपिक। तो इस टॉपिक में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।